हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का सिनॉप्सिस आईएएस में। मैं डॉक्टर मोहम्मद ज़िया और ये हमारे मध्यकालीन भारत के इतिहास का ग्यारहवां अध्याय, जहाँ पे आज हम बात करेंगे शेरशाह सूरी की, क्योंकि पिछले <clears throat> video में हमने बात की थी बाबर और हुमायूं की। आज हम हुमायूं का जो दौर था उसमें जो पंद्रह साल करीब थे, 1540 से 1555 तक जो है वो आ, सूर आ, जो है उनका राज रहा। और शेरशाह सूरी की हम सबसे पहले बात करेंगे। सूरवंश का जो संस्थापक शेरशाह सूरी था, उसका मूल नाम फरीद था और वो बिहार के सासाराम के जागीरदार हसन खान का पुत्र था। उसने बिहार में अफगानी शासन के तहत अपने उसकी बहादुरी के लिए उसे शेर खान की उपाधि दी थी। तो जो हम पिछले वीडियो में जो हम बात कर रहे थे शेर खान की, वो यही है। शेरशाह सूरी ने जीत में बुंदेलखंड, मालवा, मुल्तान, पंजाब, सिंध शामिल है और उसके असम, गुजरात, कश्मीर और नेपाल को छोड़कर करीब करीब पूरे उत्तर भारत पर अपना कब्जा कर लिया था। हालाँकि उसका शासन केवल पाँच वर्षों तक चला, लेकिन उसे एक उत्कृष्ट प्रशासनिक व्यवस्था का निर्माण निर्माता माना जाता है, क्योंकि <clears throat> Akbar का जो प्रशासन, हम इतने प्रशासनिक व्यवस्था जो अकबर की है, हम इतने विस्तृत तौर पे पढ़ते हैं, और उस वो जो है वो यहीं से अकबर ने भी इसी प्रशासनिक व्यवस्था को, जिसको शेरशाह सूरी ने निर्मित निर्मित किया था, वहीं से उसने उसे लिया और उसी को अंग्रेज़ों ने लिया और फिर बाद में चल के जो है वो आधुनिक भारत में भी कहीं ना कहीं उसके अंश दिखते हैं। चौसा का युद्ध यदि हम देखें तो इसमें हुमायूं और शेरशाह के बीच इसका इसमें युद्ध हुआ, जिसमें शेरशाह की जीत होती है। कन्नौज के युद्ध में भी हुमायूं पर शेरशाह ने निर्णायक जीत हासिल की और कन्नौज पर विजय के साथ शेरशाह दिल्ली का शासक बना। आगरा, संभल, ग्वालियर आदि भी उसके प्रभाव में आ गए और इस जीत ने पंद्रह साल के लिए मुगल वंश पे एक तरीके से एक, एक विराम सा लगा दिया था। 1533 में सूरजगढ़ का युद्ध हुआ और उसने जो लोहानी प्रमुख थे बिहार के और बंगाल के मोहम्मद शाह की संयुक्त सेना को हराया और इस जीत के साथ पूरा बिहार जो है वो शेरशाह के अधीन आ गया। उसके अन्य सैन्य उपलब्धियों में बंगाल पर आक्रमण, कई बार बंगाल को लूटा, बंगाल की राजधानी गौड़ पर कब्जा किया और मजबूरन मोहम्मद शाह को हुमायूं के साथ शरण लेनी पड़ी। तो ये दोनों लोग, मोहम्मद शाह और हुमायूं, इन दोनों ने, ये दोनों जो है शेरशाह के हाथों पराजित हुए थे और बाद में ये दोनों साथ में हुए। 1540 से 1542 के बीच हुमायूं के भाई से जो कामरान <clears throat> जिसके पास पंजाब था, उससे पंजाब जीता। खोखरों ने फिर सिंधु और झेलम नदी के उत्तरी क्षेत्र में विद्रोह किया। 1542 में उसने उसे ख़त्म किया। 1542 में ही उसने मालवा के शासक, क्योंकि शेरशाह ने, मालवा के शासक ने जो है वो हुमायूं के विरुद्ध शेरशाह की मदद नहीं की थी और उसने इस चीज़ का बदला लिया और मालवा को भी अपने साम्राज्य में मिला लिया। रायसेन पर उसने विजय हासिल की, एक जो कि एक राजपूत रियासत थी उसे घेर लिया। पूरनमल ने शेरशाह के साथ समझौता किया और आत्मसमर्पण किया। मुल्तान और सिंध पे उसने पंद्रह में विजय हासिल की और अपने साम्राज्य में मिलाया। मारवाड़ और जाली दस्तावेजों द्वारा उसने अपने नियंत्रण में लिया और मेवाड़ के शासक मालदेव की सेना में असंतोष पैदा कर। तो ये एक, एक कई तरीके होते थे उस दौर में किसी भी चीज़ को, किसी भी साम्राज्य को अपने उसमें लेने के लिए। कलिंजर की विजय पंद्रह सौ पैंतालीस में उसने एक बहन कलिंजर के ऊपर मतलब एक बहुत ही भयानक हमला किया। वो जीत गया लेकिन गंभीर रूप से घायल हुआ और जिसमें उसकी जान चली गई। तो ये आप देख सकते हैं सिर्फ़ पाँच साल में उसने करीब करीब पूरे उत्तर भारत के ऊपर अपना आधिपत्य स्थापित किया। लेकिन क्यों उसको इतना जो एक एक महत्व दिया जाता है भारत के इतिहास में, मुख्यतः मध्य भारत, मध्यकालीन भारत के इतिहास में, वो उसकी प्रशासनिक व्यवस्था के लिए था। अब्बास खान शरवानी जो हैं वो लिखते हैं तारीख़ शेरशाही में कि उन्होंने इस इस किताब में तारीख़ शेरशाही में एक बड़ा ही विस्तृत इस दौर का इसका लेख दिया है। प्रत्येक जो प्रशासनिक शाखा थी वो शेरशाह के व्यक्तिगत देखरेख में थी और उसने, उन्होंने नीति, नागरिक और सैन्य कमान के सभी धागे, मतलब जितना भी जो भी प्रशासन था उसका जो, उसकी जो डोर थी वो शेरशाह के हाथ में थी। उसकी मंत्रियों के पास किसी भी नीति को शुरू करने या लेन देन और प्रशासनिक प्रशासन में बदलाव करने का प्रस्ताव देने तक का अधिकार नहीं था। हालाँकि जो अफसर थे, जो प्रशासनिक मंत्री थे, उनके पास जो भी दैनिक प्रशासन था वो उसके प्रभारी थे। उनके पास निर्णय लेने की या किसी बदलाव को की शुरुआत करने की कोई ऐसी शक्ति नहीं दी थी। सल्तनत काल की तरह शेरशाह ने भी चार महत्वपूर्ण मंत्रियों को नियुक्त किया। दीवान वजारत, जो कि वित्तीय विभाग का था, दीवान आरिज, सैन्य विभाग, दीवान रिसालत, जो शाही आदेशों के लिए विभाग था, और दीवान इंशा, जो धार्मिक मामलों, विदेशी मामलों और न्यायपालिका के लिए एक विभाग था। यदि प्रांतीय प्रशासन की बात करें तो उसने अपने पूरे साम्राज्य को सैंतालीस अलग अलग इकाइयों में विभाजित किया था और जिन्हें सरकार कहा जाता था। और ये जो सरकार हैं वो परगनाओं में विभाजित थे। तो आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि सैंतालीस राज्य और राज्य जो राज्य को आप यहाँ सरकार समझ सकते हैं और जो ज़िले हैं उनको आप परगना समझ सकते हैं।
अधिकारियों में मुख्यतः मुंसिफ शामिल थे जो राजस्व संग्रहण संग्रहण करते थे, अमीर थे जो नागरिक मामलों की सुनवाई करते थे, काजी या मीर अदल जो है वो आपराधिक मामलों और मुकदमों की सुनवाई करते थे। काजी और दोषियों को पकड़ा और गिरफ़्तार करना ही मीर अदल का काम था। प्रत्येक परगना की प्रशासनिक संरचना में इसके कानून रक्षक शामिल थे जिन्हें अमीन या कोषाध्यक्ष या खाता जो धारक हैं, जो खाता मतलब वही खाता रखते थे सरकार का, उसमें था। सरकार की यदि आप व्यवस्था देखें तो उसमें शिकदर शिकदरान, मुंसिफ मुंसिफान जैसे अधिकारी थे जो परगना के अधिकारियों के, के काम की निगरानी करते थे। तो मुंसिफ से ऊपर मुंसिफ मुंसिफान, शिकदार शिकदार से ऊपर परगना सरकार के स्तर पे शिकदर शिकदरान। उन्होंने परगना और सरकार के स्तर पर समान रैंक वाले दो व्यक्तियों को नियुक्त किया था। एक ही स्तर के दो व्यक्ति नियुक्त किए गए, जिसमें जो पर्यवेक्षक का कार्य करते थे और <clears throat> इसी तरीके से वो सत्ता की स्थिरता को किसी एक व्यक्ति को पूरी जो है वो कमान नहीं दी गई थी, वो अलग अलग दो व्यक्तियों को दी और वो दोनों बराबर उसके थे। इस इस, ये क्या दिखाता था कि सत्ता के जो स्थिरता है कि किसी भी स्थानीय प्रशा, स्थानीय प्रशासन में जो है स्थिरता बनी रहे और वहाँ से किसी तरीके का वो विद्रोह उत्पन्न हो। उन्होंने प्रत्येक राज्य में काजी को उससे पहले स्थानीय स्तर पर ग्राम पंचायत और जमींदार थे जो विवादों को निपटाने और दोषियों को दंडित करने के लिए जिम्मेदार थे। प्रत्येक राज्य में काजी था। शेरशाह द्वारा निर्मित सड़कों के नेटवर्क में बांग्लादेश के सोनमार्ग से पश्चिम में सिंधु तक तक की सड़कें जो हैं वो शामिल हैं। लाहौर और मुल्तान से आगरा, जोधपुर, चित्तौड़, गुजरात के बंदरगाहों की सड़कों को जोड़ने का आदेश दिया। यात्रियों की सुविधा के लिए मोटे तौर पर हर आठ किलोमीटर पर सराय और सड़कों के साथ साथ सराय बनाए रखे। सरकार उनका रखरखाव आसपास के गाँवों से के राजस्व से करती थी। सराय डाक चौकी, डाक जो चौकी थी उसके लिए भी, उनके भी केंद्र थे। और शेरशाह के साम्राज्य में हर मिनट की गतिविधियों के बारे में सूचना मदद तो इसको आप ऐसे समझिए कि एक सराय और ये ये जो है डाक चौकी का भी काम करती थी। तो आठ किलोमीटर पर दूसरा सराय, फिर आठ किलोमीटर पर दूसरा सराय, फिर आठ किलोमीटर पर दूसरा सराय। तो जब कोई डाक निकलनी होती थी तो मान लीजिए यहाँ से एक डाक निकली तो ये पहला जो डाक लेके जाएगा कासिद वो यहाँ से यहाँ जाएगा, वो इसको देगा, वो पहला वाला यहाँ रुकेगा, दूसरा वाला निकल जाएगा, फ़ौरन वो यहाँ जाएगा। और इस तरीके से क्या होता था, जो डाक विभाग था या जो डाक थी वो लगातार चलती रहती थी।
यदि राजस्व प्रशासन या वित्त प्रशासन की बात करें, प्रमुख तौर पर दीवान वज़ीर या वज़ीर कहा जाता था और उसे अन्य मंत्रियों के ऊपर भी पर्यवेक्षक शक्ति का, शक्ति थी। भूमि की उपज और माप के आधार पर राजस्व की गणना के लिए भूमि को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया था। दरों को सूचीबद्ध किया गया, जो नकदी के हिसाब से भूमि का राजस्व निर्धारित करते थे। किसानों को पट्टे जारी किए जाते थे और उनसे कबूलियत प्राप्त की जाती थी। तो एक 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 व्यवस्थित राजस्व व्यवस्था जो है, जो कि अपने अपने दौर की सबसे उत्कृष्ट राजस्व व्यवस्था आप कह सकते हैं कि ये उस दौर की थी। उसने अकाल राहत <coughs> उसने अकाल राहत कोष की स्थापना की, जिससे दो को एकत्र जिसमें दो अधिकारियों को एकत्र करने के लिए बनाया। किसान को प्रत्येक बीघे की का आधा आ, मतलब जो भी उनका राजस्व उसमें आधा जो है वो लिया जाता था। मतलब यदि एक बटा दस है तो उस आ, उसका आधा जो भी राजस्व है उसका आधा जो है वो किसमें जाता था? अकाल राहत कोष में। सोने चांदी और तांबे के सिक्कों का मानकीकरण किया गया जिसमें मानक और वज़न माप भी शुरू की गए। मतलब वज़न का जो मानकीकरण है वो जो टोल आप जिसे कहते हैं या आप जिसे कर जो लगता था वो दो बार लगता था, एक पद प्रवेश के समय, एक बार बिक्री के समय। सैन्य प्रशासन को यदि देखें तो घुड़सवार, पैदल सेना, हाथी और तोपखानों की एक बड़ी सेना थी, ज़ाहिर सी बात है। जब उसने अगर पाँच साल में इतने बड़े क्षेत्र पे अपना आधिपत्य स्थापित किया था तो एक बड़ा वो था। आदिवासी जीवन से हटकर हटाकर प्रत्येक दिन सैनिकों की भर्ती की गई। घोड़ों के लिए दाग व्यवस्था जो पहले थी उसको वापस पुनः स्थापित किया। कि जो कमज़ोर होता यही था कि जब सैनिक को कोई जो घोड़ा दिया जाता था सरकारी उससे, वो क्या करता था, उसे कमज़ोर घोड़े से जो है वो प्रतिस्थापित कर देता था और जो है पैसे कमाता था। तो ये बंद हुआ। सैनिकों का वर्णात्मक रोल, जैसे हमने चेहरा या हुलिया जो है उस, उसी कारण बनाए रखा गया और वो हर समय अपनी सेना को दक्ष बनाए रखने का प्रयासरत रहता था। वास्तुकला की यदि बात करें शेरशाह सूरी के दौर में तो चार महत्वपूर्ण सड़कों का निर्माण हुआ। पहली सोनार गाँव से पेशावर तक, जिसे हम ग्रैंड ट्रंक रोड के नाम से जानते हैं। आगरा से बुरहानपुर और दिल्ली होते हुए मुल्तान तक सड़क, मुल्तान से लाहौर तक सड़क और मांडू से आगरा तक सड़क। इन सड़कों पर पेड़, कुएँ और आराम गृह जिसे सराय कहा गया, उनकी कतारें थीं।
पुराना किला जो दिल्ली में है उसका और इसकी एक मस्जिद का निर्माण भी उसके काल में हुआ। उसने सासाराम में एक मकबरा भी बनाया गया जिसे भारतीय वास्तुकला की उत्कृष्ट कृतियों में से एक माना जाता है। प्रसिद्ध हिंदी काव्य पद्मावत जो कि मलिक मोहम्मद जायसी ने रचित की थी, इसी के शासनकाल में लिखा। पंद्रह सौ पैंतालीस में शेरशाह की मृत्यु हो गई और उसके उत्तराधिकारियों में मुख्यतः जिसमें उसका पुत्र इस्लाम शाह शामिल था, उसने 1555 तक शासन किया, जिसने हुमायूं में, जिसके बाद हुमायूं ने फिर से भारत को जीत लिया। तो ये था शेरशाह सूरी के बारे में, उसकी प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में, उसके जो कला, वास्तुकला, मुख्य आपको यहाँ पद्मावत का ध्यान रखना है, पुराना किला, सासाराम का मकबरा, सड़कें। और एक और चीज़ की जो शब्द रुपया है वो यहाँ इसी दौर में, शेरशाह के ही दौर में उसका जो प्रयोग है वो यहीं शुरू होता है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि रुपया आज भी सिर्फ भारत में नहीं, कई अले अनेक ऐसे देश हैं जहाँ की जो करेंसी है वो रुपया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। आने वाले वीडियो में हम आगे की बात करेंगे। हम इसके बाद जब हुमायूं और अकबर, आने वाले शायद दो वीडियो में हम अकबर को पढ़ेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Stay safe, stay healthy. Thank you so much.